दोस्तों, इस वीडियो में हम wint wealth के Senior Secured Bonds के बारे में बात करने वाले हैं। विंट के जितने भी प्रोडक्ट्स आए हैं पिछले कुछ महीनों में, वो बहुत जल्दी सब्सक्राइब हो जा रहे हैं, एक दिन से भी कम में। एक एसेट तो इनका दो घंटे से भी कम में ही सब्सक्राइब हो गया था। तो ऐसा क्या है इन प्रोडक्ट्स में जो इनको इतना पॉपुलर बना रहा है, या फिर लोग वेट लिस्ट लगाने के लिए भी तैयार हैं? इस वीडियो के अंदर हम यही बात करने वाले हैं। लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए सबसे पहले आखिर ये विंट के Senior Secured Bonds क्या हैं, कैसे काम करते हैं, यही जान लेते हैं। पहले हम wint wealth की बात करते हैं कि आखिर ये क्या चीज है। देखिए, विंट एक प्लेटफॉर्म है जो एनबीएफसीज के लिए फंड्स रेज कर रहा है। नॉर्मली एनबीएफसीज अपने फंड्स कैसे रेज करते हैं? वो बैंक से फंड रेज करते हैं या फिर म्यूचुअल फंड्स से अपने फंड रेज करते हैं। तो एक तरीके से बैंक्स और म्यूचुअल फंड्स मिडलमैन बन जाते हैं रिटेल इन्वेस्टर और एनबीएफसी के बीच, क्योंकि हम अपना पैसा डाल रहे हैं बैंक में, बैंक अपना मार्जिन लगा रहा है, अपने कॉस्ट लगा रहा है, उसके बाद वो एनबीएफसी को पैसा दे रहा है। ऑब्वियसली वो हायर इंटरेस्ट रेट पे पैसा देगा। सिमिलरली म्यूचुअल फंड भी एक मिडलमैन है जहां पे हमारी कॉस्ट इन्वॉल्व हो जाती है। अगर एनबीएफसी रिटेल इन्वेस्टर से डायरेक्टली पैसा उठाए तो डेफिनेटली वो इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा ज्यादा रिटर्न प्रॉमिस कर सकता है और साथ में एनबीएफसी को भी थोड़ा सा कम पैसों में, यानी कि कम इंटरेस्ट रेट पे पैसा मिल जाएगा बैंक्स के मुकाबले। हालांकि एनबीएफसी रिटेल इन्वेस्टर से भी कुछ पैसा रेज करती हैं, लेकिन वो इतना पॉपुलर ऑप्शन नहीं है। कुछ एनबीएफसी जो डिपॉजिट्स रेज कर सकती हैं वो अपने एफडीज लेके आते हैं, कुछ केसेस में वो अपने Bonds भी लेके आते हैं, लेकिन इन ज्यादातर Bonds के अंदर जो टिकट साइज होता है वो बहुत ज्यादा होता है, मिनिमम दो लाख, पांच लाख, दस लाख तक की इन्वेस्टमेंट होती है। सो यहां पे ही विंट अपना रोल प्ले कर रहा है। वो टिकट साइज पहली बात तो छोटा कर दे रहा है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए, दस हजार से यहां पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हो जाती है। फिर दूसरा, विंट आइडेंटिफाई भी करता है कि कौन से एनबीएफसी के साथ काम करना है, कौन से के साथ नहीं करना है, कौन सा ज्यादा रिस्की एसेट्स हो सकते हैं। और यहां पे रिटेल इन्वेस्टर को क्या फायदा है, हमारे को एफडी से ज्यादा रिटर्न्स मिल जाते हैं जब हम फिक्स्ड रिटर्न्स की बात कर रहे हैं तो। दूसरा, हमारा स्टॉक मार्केट के मुकाबले रिस्क काफी कम हो जाता है। सो एक तरीके से हमारे बेटर रिस्क मैनेज्ड रिटर्न्स हो जाते हैं। सो जब भी हमारा पोर्टफोलियो तैयार होता है तो उसके अंदर हम कुछ पोर्शन इक्विटी में डालते हैं, कुछ डेट में डालते हैं। तो जो हमारे को पोर्शन अपना डेट के अंदर डालना है उसके अंदर विंट हमारे लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं कि Senior Secured Bond क्या होता है। पहले अगर हम बॉन्ड की बात करें तो अब तक तो मेरे ख्याल से हम लोग सभी जानते हैं कि बॉन्ड एक fixed income securities है। जैसे एफडी के अंदर हमें फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट मिलता है, सिमिलरली बॉन्ड के अंदर भी हमें फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट मिलता है। चाहे वो कोई एनबीएफसी हमें दे रही है, वो अपने फंड्स रेज कर रही है, चाहे वो कोई कॉर्पोरेट यानी कि कोई कंपनी हमारे से फंड्स रेज कर रही है तो वो हमें फिक्स्ड इंटरेस्ट प्रॉमिस करेगी। तो ये तो हो गया बॉन्ड। अब ये secured bond क्या होता है? देखिए, दो टाइप के Bonds हो सकते हैं, एक हो गए अनसिक्योर्ड, एक हो गए सिक्योर्ड। अनसिक्योर्ड में अगर कंपनी डूबती है तो आपके पैसे की रिकवरी बहुत मुश्किल हो जाती है।
लेकिन अगर secured bond है, दैट मींस जो कंपनी के एसेट्स हैं वो बैक कर रहे हैं आपके बॉन्ड को। जैसे जब हम कोई होम लोन लेते हैं तो मॉर्टगेज किया जाता है हमारा घर, अगर हम उसकी पेमेंट नहीं कर पाएंगे तो हमारे घर को बेच के वो रिकवरी कर ली जाएगी। सिमिलरली ये जो secured bonds हैं, अगर हम ये wint wealth के Senior Secured Bonds की बात करें तो इनकी सिक्योरिटी होती है या तो ये व्हीकल लोन्स से बैक होते हैं, या फिर ये गोल्ड लोन्स से बैक होते हैं, या फिर ये प्रॉपर्टी लोन्स से बैक होते हैं। तो इस तरीके से बॉन्ड की सिक्योरिटी हो जाती है। फिर Senior Secured Bonds में ये सीनियर क्या चीज है? सीनियर का मतलब है कि ये सीनियर मोस्ट प्रायोरिटी में आते हैं। अगर कोई कंपनी डूबती है सो नंबर वन प्रायोरिटी इन वाले Bonds की होगी, यानी कि जितनी भी नीलामी की जाएगी एसेट्स की उससे सबसे पहले रिकवरी इन टाइप के Bonds की होगी। सो ये हमने समझ लिया कि आखिर Senior Secured Bonds क्या होते हैं। अब इनके बेनिफिट्स क्या हैं, क्यों इनके अंदर हम निवेश करने का सोच सकते हैं। सो इसमें पहला रीजन तो डेफिनेटली यही है कि हमें एफडी से ज्यादा रिटर्न्स मिल जाते हैं और स्टॉक मार्केट के मुकाबले हमारा रिस्क कम हो जाता है। और हम कितने यहाँ पे रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं? यहाँ पे 9 से 11% के हम अपने रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे ड्यूरेशन भी थोड़ी छोटी रखी गई है। नॉर्मली आप देखेंगे ये जो Bonds होते हैं ये 5 साल से ज्यादा के होते हैं, यहाँ पे ये लोग 2 से 3 साल के Bonds लेके आ रहे हैं। फिर इसके साथ साथ हमारा डाइवर्सिफिकेशन काफी अच्छा हो जाता है, जैसे हमने ऑलरेडी बात करी है। रेगुलेशन की बात करें तो ये सेबी और आरबीआई से भी अप्रूव्ड हैं। साथ में काफी सारे इनके Bonds स्टॉक एक्सचेंज पे भी लिस्टेड होते हैं। दैट मींस कि हम अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू ही डायरेक्टली invest कर सकते हैं। और फाइनली रिस्क मैनेजमेंट काफी इंपॉर्टेंट होता है किसी भी इन्वेस्टमेंट के लिए, यहीं पे wint wealth अपना ज्यादा रोल प्ले कर रहा है। चलिए अब हम रिस्क की थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो यहां पे होते हैं तीन मेन रिस्क। इसमें पहला रिस्क है क्रेडिट रिस्क, यानी कि हमारा प्रिंसिपल की ही रिकवरी मुश्किल हो जाए अगर एनबीएफसी डिफॉल्ट करती है तो। तो ऐसे केस में किस तरीके के रिस्क मिटिगेशन प्रोसेस लगाए जाते हैं? सो एक तो तरीका यहाँ पे यह है कि जितने भी फंड्स रेज करे जा रहे हैं उनसे ज्यादा यहाँ पे सिक्योरिटी रखी जाए। अगर 50 करोड़ के फंड्स रेज करे जा रहे हैं तो जो कवर पूल बनाया जा रहा है व्हीकल लोन्स का या फिर प्रॉपर्टी लोन्स का, वो 65 से 70 करोड़ का हो, जिससे कि रिकवरी आसान हो जाए। दूसरा तरीका यह भी हो सकता है कि इन Bonds का जो प्रिंसिपल की पेमेंट है वो हम पहले ही लेना शुरू कर दें। देखिए ज्यादातर Bonds के अंदर क्या होता है, जो आपका प्रिंसिपल होता है वो टेन्योर के एंड में, यानी कि मान लीजिए अगर 5 साल का टेन्योर है तो उसके बाद आपको पूरा का पूरा प्रिंसिपल मिलता है। और आपकी जो इंटरेस्ट पेमेंट होती है वो जनरली या तो मंथली होती है या फिर वो भी एंड में हो सकती है। तो यहाँ पे एक तरीका यह भी है रिस्क कम करने का कि ये जो प्रिंसिपल पेमेंट है ये भी हम बीच-बीच में करवा लें। सो यहाँ पे ये एमोर्टाइजिंग Bonds बना रहे हैं। मान लीजिए अगर 27 महीने का कोई टेन्योर रखा गया है तो 9 महीने पे, फिर 9 महीने पे और फिर बाकी के एक और 9 महीने पे आपकी प्रिंसिपल की भी पेमेंट होती है। सो इससे भी हमारा क्रेडिट रिस्क कम हो जाता है, क्योंकि देखिए अगर हमारे को ये लग रहा है कि भाई ये कंपनी हर पीरियोडिक इंटरवल पे, रेगुलर इंटरवल पे हमारा पैसा वापस कर रही है, तो हमारा कहीं ना कहीं रिस्क कम हो रहा है। दूसरा यहां पे आता है लिक्विडिटी रिस्क, यानी कि क्या हम अपनी ये जो सिक्योरिटी है इसको आसानी से बेच सकते हैं या खरीद सकते हैं। देखिए खरीद तो हम डेफिनेटली आसानी से सकते ही हैं जब भी कोई नया बॉन्ड इशू होता है, लेकिन लिक्विडिटी फिर भी कम हो सकती है। हालांकि एक्सचेंज पे लिस्टेड जरूर हो रहे हैं काफी सारे Bonds, फिर भी इनिशियली लिक्विडिटी कम हो सकती है, लेकिन उसका तरीका भी यही है कि हम तभी उतना ही पैसा डालें जितना हम होल्ड कर सकते हैं। मान लीजिए अगर हम 27 महीने के लिए 2 लाख रुपए होल्ड कर सकते हैं तो हम 27 महीने के लिए खाली 2 लाख रुपए ही डालें, उससे ज्यादा ना डालें। सो लिक्विडिटी का रिस्क भी जनरली यहाँ पे कम ऐसे किया गया है कि ये जो लंबे टेन्योर्स होते थे उनका जो टेन्योर है वो कम कर दिया गया है। फिर तीसरा हो सकता है फ्रॉड रिस्क। अब देखिए फ्रॉड तो किसी भी कंपनी में हो सकता है, डेफिनेटली यहाँ पे हमें अपने चेक्स एंड बैलेंसेस लगाने होंगे। तो यहाँ पे जो भी एनबीएफसी सेलेक्ट कर रहे हैं, पहली बात तो वहां पे चेरी पिकिंग कर रहे हैं ये लोग, तो उस तरीके से मैनेज हो रहा है कि कौन से एनबीएफसी के सिस्टम्स प्रोसेसेस काफी अच्छे हैं, साथ में उसका लेवरेज कितना कम है या फिर कितना ज्यादा है वो भी चेक करते हैं। डेट टू इक्विटी रेशियो जितना कम होगा उतना ही कम लेवरेज होगी कंपनी की, यानी कि अगर किसी वजह से एनबीएफसी डिफॉल्ट भी करता है तो उसकी इक्विटी से डेट की भरपाई आसानी से हो पाए, तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इस तरीके से ये तीन रिस्क मैनेज होते हैं। तो ये तो हमने पूरे विंट के प्रोडक्ट्स की बात कर ली डिटेल में। अब हम बात करते हैं कि आखिर इनमें हम invest कैसे कर सकते हैं। मैंने आपको लिंक दे दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर जाते हैं तो आपको सबसे पहले साइन अप करना है। आप अपना फोन नंबर डाल सकते हैं, पहले फोन नंबर डाल के आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, फिर हम अपना ओटीपी डाल के वेरीफाई विद ओटीपी कर देते हैं। आप एक बार साइन अप कर लेते हैं, उसके बाद आप नीचे आ सकते हैं, आपको इनके यहाँ पे सारे एसेट्स दिख जाते हैं। अभी मैं ये डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ, फोन पे भी सेम ही सिस्टम है। आपको यहाँ पे इनके सारे एसेट्स दिख रहे हैं। ये देखिए, ये सारे इनके सब्सक्राइब्ड एसेट्स हैं और यहाँ पे अभी ये एक एसेट लॉन्च होने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को। इसकी एसेट डिटेल्स हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे देखें पूरी की पूरी डिटेल्स, यहाँ पे देखिए इनका जो प्रिंसिपल रीपेमेंट हो रहा है वो एवरी नाइन मंथ्स पे हो रहा है। इंटरेस्ट पेमेंट यहाँ पे मंथली हो रही है। 10.5% पर ईयर का यहाँ पे प्री टैक्स रिटर्न्स हमको मिल रहे हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज की रखी गई है, तो रिटेल इन्वेस्टर के लिए ये एक अच्छी चीज है। टोटल एसेट साइज यानी कि खाली 50 करोड़ ये रेज करने वाले हैं। So first come first serve basis पे होता है। जनरली जो पहले अप्लाई कर देता है तो उसी को पहले मिलता है। एसेट मैच्योरिटी है यहाँ पे 16 फरवरी 2024 की, यानी कि टोटल टेन्योर जो है इनका है 27 मंथ्स का। सो, हमारी जो प्रिंसिपल पेमेंट होगी वो हर 9 महीने पे होगी। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये इन्होंने पूरा चार्ट बनाया हुआ है कि आपने अगर फर्स्ट डे पे यहाँ पे invest करा, सो नाइन्थ मंथ पे आपको 33% प्रिंसिपल पेमेंट हो जाएगी, 66% प्रिंसिपल आपका रिमेनिंग रह जाएगा। फिर आपके और 9 महीने बाद यानी कि 18वें महीने पे 33% की प्रिंसिपल पेमेंट और हो जाएगी, बाकी का आपका 33% प्रिंसिपल रह जाएगा और ट्वेंटी सेवंथ मंथ में आपका बाकी का प्रिंसिपल पेमेंट भी हो जाएगा। और इस दौरान अब देखिए ये जो फर्स्ट डे से नाइन्थ मंथ तक है, तो यहाँ पे हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पे हमें पूरे के पूरे अमाउंट पे इंटरेस्ट मिलेगा और यहाँ पे नाइन्थ मंथ से एटीन्थ मंथ तक जितना हमारा प्रिंसिपल रिमेनिंग है 66% का, उस पे ही इंटरेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पे हमारी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे अगर हम वापस चलें इनकी और डिटेल्स देखें तो यहाँ पे देखिए आपको पूरा ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी, आप पूरा Bonds के बारे में पढ़ सकते हैं सारी डिटेल्स। हालांकि मैंने ब्रीफली आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। ये एसेट यूनिक कैसे है, किस तरीके से ये सारे रिस्क को मैनेज कर रहे हैं वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। कौन-कौन से रिस्क हैं यहाँ पे, हमने ऑलरेडी बात कर ली है credit risk, liquidity risk, fraud risk, बाकी की आप समरी भी यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी। हमने हालांकि ऑलरेडी इसके बारे में बात कर ली है। ये जो एनबीएफसी है ये यूग्रो कैपिटल के लिए ये वाले फंड्स रेज हो रहे हैं। सो, अगर हम इस एसेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे अपनी यूनिट्स सेलेक्ट कर सकते हैं, हम कितने लॉट में सब्सक्राइब करना चाहेंगे। तो दस हजार का एक लॉट है, जैसे हम आईपीओ के अंदर सब्सक्राइब करते हैं तो हम यहाँ पे अपना लॉट सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हम तीन लॉट के अंदर सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे एक नोटिफाई मी करके बटन आता है, हालांकि मैंने ये ऑलरेडी क्लिक कर दिया है, तो आप नोटिफाई मी पे क्लिक कर देंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसे ही ये एसेट लाइव होता है उसके बाद आप इसके अंदर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जब भी कोई एसेट लाइव होगा तो उसके अंदर हम कैसे इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे वो भी हम एक बार क्विकली चेक कर लेते हैं। तो आपको इस तरीके का एक इन्वेस्ट नाउ करके बटन दिख जाएगा। मान लीजिए मैं दो यूनिट्स के अंदर सब्सक्राइब करना चाहता हूं, मैं इन्वेस्ट नाउ के अंदर क्लिक करूंगा, मेरे को ये सारे रिस्क एक बार अच्छे से समझ में आ जाते हैं, I understand कर लेते हैं। इन्वेस्ट नाउ पे जाएंगे, हम किसी भी अपना जहां पे भी हमारा जो भी ब्रोकर के अंदर अकाउंट है उसके थ्रू हम लॉगिन कर सकते हैं। मैं अभी जीरोधा के थ्रू लॉगिन कर रहा हूं, तो हम अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू यहां पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखना है, हम जितने भी अमाउंट के अंदर इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं वो अमाउंट हमारे डीमैट अकाउंट के अंदर होना चाहिए, यानी कि डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर हमारा उतना पैसा होना चाहिए। आप अपना ऑर्डर यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं, प्लेस बटन जो दिख रहा है आपको इस पे क्लिक करके। So I hope senior secured bonds के बारे में आपकी कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग बड़ी होगी ये वीडियो देखने के बाद। लिंक्स वगैरह मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे ही दिए हैं अगर आप इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो। लेकिन फिर भी मैं चाहूंगा कि आप अपना ड्यू डिलिजेंस खुद कीजिए, सारे रिस्क को अच्छे से समझिए और ये देखिए कि ये पर्टिकुलरली कंपनी जो है वो अच्छे से रिस्क को मैनेज कर रही है या नहीं। जब आप कॉन्फिडेंट हो, खुद से कन्विंस हो, तभी आप इसके अंदर इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure काफी सारे लोगों को इस तरीके के प्रोडक्ट्स के बारे में इंडिया में आज भी नहीं पता है। अगर आपके कुछ सवाल हैं इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इनफैक्ट जैसे ही वीडियो पब्लिश होता है मैं एक घंटे तक तो कम से कम आपके सारे सवाल पढ़ता हूं और रिप्लाई देने की भी कोशिश करता हूं। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।